नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा के अपडेट न्यूज में। तो आज के मुद्दे पर जो बात करें अगर हम, तो इसमें दो मुद्दे होंगे। नंबर एक, जो आखिरी शासनादेश अब जारी हो गया है, यानी सख्त आदेश के साथ। दूसरा संशोधन मुद्दा जो कि सुप्रीम कोर्ट से फाइनल हो गया है। जैसा कि आपको इससे पहले वीडियो में बताए थे कि कुछ अभ्यर्थी बेसिक शिक्षा मंत्री से मिले, इसके बाद शासन स्तर तक उनकी बात पहुंची। शासन की तरफ से पहला लेटर हुआ जारी, कैटेगरी वाइज यानी होगा लिस्ट। शासन हुआ गंभीर, 10 अप्रैल डेडलाइन, यानी कि 10 अप्रैल तो डेडलाइन पहले से ही दिया गया था, लेकिन एक बार पुनः सचिव स्तर से फिर से सख्त आदेश के साथ 10 तारीख के बाद कोई डेट नहीं बढ़ाई जाएगी। अगर अब अब किसी भी बीएसए ने लापरवाही किया तो उसकी सज़ा वो लोग जानते होंगे। यहाँ पर देखिए पूरी जो लेटर है। बात कर लेते हैं संशोधन वाले केस पर सरकार जीत गई है। पाँच तीन दो हज़ार इक्कीस का जीओ बहाल किया गया है, निरस्त हुई सीटों पर कोई भी राहत नहीं दिया जाएगा। तो संशोधन मुद्दे पर सरकार की जीत हुई। अंततः पाँच बारह दो हज़ार बीस का क्रमिक संशोधन आदेश ही मान्य है। ज़्यादा प्राप्तांक, कम पूर्णांक, जेंडर यानी लिंग, वर्ग गलत भरने वाले होंगे अब बाहर। ये सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि फॉर्म सबमिट करते समय फाइनली आपको देखना चाहिए था। तो यहाँ पर संशोधन मुद्दे पर अभ्यर्थियों को झटका लग गया, यानी कि उनकी मांग को नहीं माना गया। सरकार की जो संशोधन था पहले वही बहाल कर दिया गया। तो अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार जी ने डीजी सर और जो बेसिक शिक्षा शिक्षक भर्ती में रिक्त पदों की जानकारी बीएसए कार्यालय से अस्पष्ट रूप से देने पर अब तलब किया है। यानी कि जिन जिन बीएसए और बेसिक शिक्षा ने अस्पष्ट जानकारी दी है उन्हें अब तलब कर लिया है। आपको बता दें कि डेडलाइन 10 तारीख तय था, लेकिन फिर आज नोटिस जारी कर दिया गया है और इस नोटिस में सख्त आदेश है, वही 10 तारीख ही फिर, यानी एक ही नोटिस से एक ही तारीख को दो बार दर्शाने का मतलब है शासन गंभीर है। अब उम्मीद है जो डाटा है वो बिल्कुल सही ही पहुंचेगा, क्योंकि शासन स्तर से जारी होने का मतलब है कि जो दबाव है वो किस स्तर तक बन चुका है। आज के ज्ञापन कार्यक्रम, अभ्यर्थियों द्वारा बार बार अधिकारियों से मिलना, इसके अलावा बेसिक शिक्षा मंत्री से मिलना और मुख्यमंत्री तक अपने लेटर को पहुंचाना, ये उस दबाव का ही परिणाम है कि आज शासन को एक लेटर और जारी करना पड़ा उसी 10 तारीख के लिए। इसमें लिखा क्या गया है आपको ये भी बता दें कि परिषदीय, देखिए 8 तारीख का ये लेटर है यहाँ पर, और यहाँ पे बताया गया है कि परिषदीय विद्यालय में उनहत्तर हज़ार रिक्त पदों के सापेक्ष जो चयनित अभ्यर्थियों द्वारा शिकायत की जा रही है कि चयन नियुक्ति प्रक्रिया में अभिलेखों में विसंगति के संबंध में बेसिक शिक्षा अनुभाग पाँच उत्तर प्रदेश शासन द्वारा निर्गत शासनादेश संख्या, इसके बाद दिनांक पाँच मार्च दो हज़ार इक्कीस।
बेसिक शिक्षा अधिकारियों द्वारा की गई परीक्षाओं शंकाओं का बिंदुवार स्पष्टीकरण कर दिए जाने के बावजूद कतिपय जनपद में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों द्वारा शासनादेश में प्रावधानिक व्यवस्था को अनुपालन न करते हुए अनावश्यक रूप से परेशान किया जा रहा है तथा नियुक्ति पत्र निर्गत किए जाने में विलंब किया जा रहा है। इस कारण वास्तविक रिक्तियों की गणना में देरी हो रही है। यह स्थिति अत्यंत खेदजनक है। यहाँ पर देखिए, अत्यंत खेदजनक स्थिति को दर्शा रहा है। इस संबंध में निर्देशित किया जाता है कि सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों से निम्नानुसार सर्टिफिकेट प्राप्त किए जाएँ। जैसे उनके जनपद में चयनित उपयुक्त अभ्यर्थियों की नियुक्ति पत्र जारी कर दिया गया है। चयन नियुक्ति प्रक्रिया में अभिलेख में विसंगति के संबंध में शासन द्वारा जारी किए गए स्पष्टीकरण, यानी जो यहाँ पर स्पष्टीकरण है, क्लेरिफिकेशन के अनुसार किसी भी अभ्यर्थी का आवेदन निस्तारण हेतु अवशेष नहीं है। यदि उक्त पद के कितने हैं, किस कैटेगरी के यहाँ पर देखिए, उक्त पद किसके हैं, किस कैटेगरी के हैं। यहाँ पर अब स्पष्ट हो चुका है कि जो जारी होगा लिस्ट, कैटेगरी कौन सी कैटेगरी की खाली है उसी कैटेगरी की, जो उसी अनुसार होगा। यानी कि ना तो नया आरक्षण कोई लगेगा, न किसी प्रकार का अब इसमें एमआरसी या अन्य चीज़ें लगेंगी। तो उपरोक्त तीनों बिंदुओं पर अपेक्षित सूचना सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों से तीन दिन के भीतर प्राप्त की जाए। यदि कोई जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी उपरोक्त नियमानुसार सर्टिफिकेट नहीं देता है तो यह मान लिया जाएगा कि संबंधित जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी द्वारा शासनादेश में प्रावधानिक व्यवस्था की जानबूझकर अवहेलना की जा रही है। सचिव स्तर पर अगर ऐसा लेटर इस तरह से लिखा गया है तो इसका मतलब गंभीरता को समझा जा सकता है कि बीएसए किस स्तर पर लापरवाही कर रहे हैं तथा उसके विरुद्ध तत्काल अनुशासनिक कार्रवाई प्रारंभ की जाएगी। आपको याद दिला दें कि मथुरा डिस्ट्रिक्ट सहित पाँच से छः डिस्ट्रिक्ट के जो बीएसए थे इसी कारण सस्पेंड किए गए थे कि सचिव स्तर के लेटर को भी वो महत्व नहीं दे रहे थे। फिर नीचे लिखा गया महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं शिक्षा निदेशक बेसिक उपरोक्त अनुसार कार्रवाई सुनिश्चित करते हुए प्रत्येक जिले से सूचना व सर्टिफिकेट प्राप्त कर शासन को समयावधि के भीतर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तो यहाँ से इस लेटर से तो स्पष्ट हो रहा है कि ये लापरवाही अब शासन स्तर से नहीं है, बल्कि पूरी तरह से अधिकारियों के स्तर से ही है, क्योंकि ये लेटर जो शासनादेश के स्तर से यानी जारी किया गया है, अब इसका दबाव पूरी तरह से बीएसए के ऊपर है। अब वो वास्तविक रूप से जो भेज चुके हैं डाटा या जो नहीं भेजे हैं, अभी दस तक समय दिया गया है, इसलिए अब पूरी तरह से आप निश्चिंत रहिए, डाटा अब अब पहुंच जाएगा। आज लगातार प्रतापगढ़ सहित सभी डिस्ट्रिक्ट के बीएसए ऑफिस जिला अधिकारी को ज्ञापन सौंपा गया। बीएसए ऑफिस से डाटा भेजने के लिए प्रेशर डाला गया, हर कोई सक्रिय रहा कि सभी पचास डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पर अगर आपको हम दिखाने लगेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, इसलिए आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जितने भी डाटा हैं सब डिस्ट्रिक्ट वाइज दिए गए हैं। तो ये आज की वीडियो थी। दस तारीख डेडलाइन तय कर दिया गया है, नया नोटिस जारी कर दिया गया है। दस की डेडलाइन पहले ही तय थी, लेकिन एक और नोटिस लगा करके बता दिया गया कि दस के बाद अब कोई भी चांस नहीं दिया जाएगा। इसके बाद अब जो भी होगा अधिकारियों को जो अनुशासनिक कार्रवाई, विभागीय कार्रवाई को सामना करना पड़ सकता है। तो ये आज, आज की वीडियो थी।